बहुत बड़ी खबर सियासत के मैदान से ये आ रही है। सूत्र ये जानकारी दे रहे हैं कि दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी प्रियंका गांधी। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। सोनिया गांधी के साथ पार्टी नेताओं की बैठक में ये फैसला लिया गया है। पहले कयास लगाए जा रहे थे कि बहुत मुमकिन है रायबरेली से प्रियंका गांधी चुनाव मैदान में उतरें, लेकिन अब ये बड़ी खबर, सोनिया गांधी की मौजूदगी में फैसला हुआ है पार्टी नेताओं के साथ कि प्रियंका गांधी दो हज़ार चौबीस का चुनाव नहीं लड़ेंगी। सीधे रुख करते हैं, मेरे साथ मेरे सहयोगी मोहम्मद मोइन इस वक्त मौजूद हैं। मोहम्मद मोइन, अपडेट क्या है?
आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी ने फिलहाल ये तय किया हुआ है कि priyanka gandhi vadra दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी और उसके पीछे वजह ये बताई जा रही है, जो पार्टी ने रणनीति तय की हुई है कि priyanka gandhi vadra अगर लोकसभा का चुनाव लड़ेंगी तो वो एक सीट तक सीमित होकर के रह जाएंगी और पार्टी की ये रणनीति है कि priyanka gandhi vadra बड़ी स्टार प्रचारक है और उनको पूरे देश में उनसे प्रचार कराया जाना है। इसी के मद्देनजर ये फैसला लिया गया है और रणनीति ये तय की गई है कि लोकसभा चुनाव से पहले priyanka gandhi vadra को राज्यसभा भेजा जाएगा, उन्हें हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा भेजा जा सकता है। इसके साथ साथ छत्तीसगढ़ के एक राज्यसभा सांसद ने पेशकश की है कि वो प्रियंका गांधी वाड्रा के लिए सीट छोड़ देंगे। उत्तर प्रदेश की सियासत से ताल्लुक रखने वाले पार्टी के दो नेताओं ने भी जो है पेशकश की हुई है कि वो राज्यसभा की सीट छोड़ देंगे। यानी प्रियंका गांधी वाड्रा के लिए सीट छोड़ने की होड़ लगी हुई है जो पार्टी के राज्यसभा के सांसद हैं।
और और बीच में जो मोहम्मद मोइन कयास लग रहे थे कि रायबरेली बहुत मुमकिन है सोनिया गांधी इस बार चुनाव मैदान में ना उतरे, तो क्या ये तय माना जाए कि दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव सोनिया गांधी अपनी सीट पर दोबारा से बतौर उम्मीदवार नजर आएंगी?
देखिए, अभी इस बारे में अंतिम निर्णय नहीं हो पाया है कि सोनिया गांधी चुनाव लड़ेंगी या नहीं लड़ेंगी, लेकिन उनकी जिस तरीके की सेहत है, जिस तरीके से उनकी तबीयत बहुत ठीक नहीं रहती है और रायबरेली में निर्वाचन होने के बाद वो बहुत ज्यादा एक्टिव भी नहीं रही हैं, सिर्फ एक या दो बार ही वो रायबरेली जा चुकी हैं, जा, जा, जा पाई हैं। ऐसे में इस बात की संभावना बहुत कम है कि सोनिया गांधी चुनाव लड़ेंगी। लेकिन अगर सोनिया गांधी नहीं लड़ती हैं तो नेहरू गांधी परिवार का कोई करीबी सदस्य ही रायबरेली से चुनाव लड़ेगा। महागठबंधन होने की अगर नौबत आती है, औपचारिक तौर पर इसका ऐलान होता है, तो पार्टी रायबरेली सीट अपने कब्जे में लेगी, खुद उस पर दावेदारी करेगी। लेकिन अमेठी सीट को लेकर के अभी बहुत ज्यादा पेच तय नहीं हुआ है, पार्टी की बहुत दिलचस्पी नहीं रह गई है अमेठी सीट को लेकर के और ये लगभग तय है कि अमेठी की सीट पर जो है नेहरू गांधी परिवार का कोई सदस्य चुनाव नहीं लड़ेगा। लेकिन कांग्रेस पार्टी लड़ेगी या नहीं लड़ेगी अमेठी की सीट पर गठबंधन होने में, ये फिलहाल अभी तय नहीं है।
तो बड़ी जानकारी हमारे सहयोगी मोहम्मद मोइन दे रहे हैं। लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी प्रियंका गांधी। बीच में सुगबुगाहट इस बात को लेकर बहुत तेज थी कि प्रियंका गांधी लोकसभा चुनाव में मैदान में उतर सकती हैं, रायबरेली सीट से उतर सकती हैं, जहां से उनकी मां सोनिया गांधी फिलहाल सांसद हैं। तो अभी तस्वीर साफ नहीं है कि क्या सोनिया गांधी इस बार दो हज़ार चौबीस में लोकसभा चुनाव लड़ेंगी या नहीं लड़ेंगी, लेकिन प्रियंका गांधी को लेकर यह तस्वीर साफ जरूर हो रही है कि राज्यसभा में प्रियंका की एंट्री की तैयारी पूरी कर ली गई है। लोकसभा चुनाव नहीं, लेकिन राज्यसभा में प्रियंका गांधी की एंट्री हो सकती है।